तो अगर आप लोगों ने हीरो यूनाइटेड अगर मूवी देखी है जो कि Ben 10 और रेक्स की मूवी थी, वहां पे हमें ShockSquatch की फर्स्ट अपीयरेंस देखने को मिली थी। अब काफी लोगों को ये बात नहीं पता कि ShockSquatch की फर्स्ट अपीयरेंस हमें उस मूवी में देखने को मिली, क्योंकि अभी तक Ben 10 के जो फैंस है वो Ben 10 के शो को फॉलो करते हैं, ना कि जनरेटर रेक्स को। तो उनके हिसाब से Ben 10 omniverse में ही ShockSquatch की फर्स्ट अपीयरेंस देखने को मिली थी। तो आज हम इसी टॉपिक को क्लियर करने वाले हैं कि आखिर कैसे हीरो यूनाइटेड मूवी में तो गाइस ShockSquatch का जो डिजाइन है वो काफी अलग था और वहीं पे Ben 10 omniverse में उस डिजाइन को बिल्कुल कैसे बदल दिया गया। तो आज की हमारी इस वीडियो में हम इस टॉपिक को पूरी तरह से क्लियर करने वाले हैं। अगर आप लोग भी ये जानना चाहते हो तो बस इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में भी और भी ऐसे अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलते रहे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक और बात बता देता हूँ कि मैंने फेस कैम के लिए पहले ही पोस्ट डाल दिया है। अगर आप लोग फेस कैम वीडियो में मुझसे कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हो तो नीचे कॉमेंट करके बता देना या फिर उस पोस्ट पे जाके कॉमेंट कर देना। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। देखो, वैसे तो देखा जाए तो Ben 10 के शो के हिसाब से तो Ben 10 omniverse में ShockSquatch की फर्स्ट अपीयरेंस देखने को मिली थी, लेकिन जनरेटर रेक्स के साथ बेन हमें देखने को मिला था, जहां पे गाइस बेन के पास अल्टीमेट्रिक्स थी और उसमें हमें ShockSquatch की फर्स्ट अपीयरेंस देखने को मिल चुकी थी। यानी कि वो शो था वो अल्टीमेट एलियन सीरीज से ही कनेक्टेड था। तो यहाँ पे ShockSquatch की जो अपीयरेंस है वो दो तरह से हमें देखने को मिली थी, एक तो जनरेटर रेक्स वाली मूवी में और वहीं पे गाइस दूसरी तरफ Ben 10 omniverse में। तो अगर बात करें इनके डिजाइन की, कैसे ये इतना ज्यादा डिफरेंट है, तो मैं सिंपली एक्सप्लेन करूंगा, बस आप लोग इसको अच्छे से समझना। तो ShockSquatch की जो स्पीसीज है उसमें काफी सारे ShockSquatch है जो उसके प्लेनेट पे रहते हैं, लेकिन आप लोगों ने ये बात तो नोटिस की होगी कि कोई भी एलियन को अगर हम लोग देखें तो उसकी हाइट वेट काफी ज्यादा डिफरेंट होती है। और वैसे ही हमें Ben 10 के शो में देखने को मिला था कि काफी सारे ऐसे एलियंस है, जैसे एग्जांपल के तौर पे आप लोग फोर आर्म्स को ले लो, जो Ben 10 का फोर आर्म्स हमें देखने को मिला था। उसके अलावा जो Ben 10 के शो में फोर आर्म्स और भी थे वो काफी ज्यादा Ben 10 के फोर आर्म्स से अलग थे। वैसे अल्टीमेट्रिक्स में गाइज एक अलग ShockSquatch का डीएनए मौजूद था जो कि हमें देखने को मिला था और वो देखने में काफी ज्यादा हैवी भी लगता था। लेकिन Ben 10 omniverse में जो ShockSquatch हमें देखने को मिला था वो न्यू Omnitrix का ShockSquatch था और उसमें गाइस एक अलग ShockSquatch का डीएनए मौजूद था। तो यहाँ पे इसी रीजन की वजह से हमें दो अलग ShockSquatch देखने को मिले थे। तो उम्मीद करता हूँ कि अब आपको ये बात क्लियर हो गई होगी कि आखिर कैसे ये दोनों ShockSquatch हमें इतने ज्यादा डिफरेंट देखने को मिले थे। तो आज की हमारी इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करेंगे। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके मुझे बताना। इसके अलावा अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं हमारे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग ये वाली वीडियोस देख सकते हो।